हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल ऑनलाइन एजुकेशन में। मैं असिस्टेंट Professor Parveen Thakur आज जिस विषय को लेकर आप लोगों के बीच उपस्थित हूँ वो है बीए तृतीय वर्ष, जो जिन विद्यार्थियों को स्किल एनहांसमेंट का जो पुस्तक लगी है conflict and peace building, उसका जो टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचारधारा की भूमिका, आइडियोलॉजी इन कॉन्फ्लिक्ट, जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचारधारा क्या भूमिका निभाती है, विचारधारा क्या होती है, और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जब राज्यों के बीच संघर्ष विद्यमान रहते हैं तो उन संघर्षों के संदर्भ में विचारधारा क्या भूमिका निभाती है और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में किस प्रकार विचारधारा पर या विचारधारा के आधार पर राज्यों के बीच में संघर्ष होते हैं, ये हम समझने का प्रयास करेंगे और जानने का प्रयास। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसके अलावा आपको पॉलिटिकल साइंस के अगर और लेक्चर चाहिए तो आप जो है वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर या इस चैनल पर जाकर जो है आप बाकी लेक्चर भी देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचारधारा की भूमिका। इससे पहले कि हम विचारधारा की भूमिका को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संदर्भ में देखें, उससे पहले हमें जो है विचारधारा शब्द के बारे में थोड़ा सा जानना चाहिए कि विचारधारा है क्या, विचारधारा का अर्थ क्या होता है। तो जब तक हमें विचारधारा का अर्थ पता नहीं होगा तो तब तक हम ये नहीं समझ पाएंगे कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो ये विचारधारा है ये क्या भूमिका निभाती है। तो विचारधारा को जो है ये शब्द जो है दिया गया है एक फ्रेंच जो है पॉलिटिकल साइंटिस्ट हुए हैं, उनका नाम है डिस्ट्रिक्ट डी ट्रेसी। उन्होंने सबसे पहले जो है विचारधारा शब्द जो है कॉइन किया है। डिस्ट्रिक्ट डी ट्रेसी जो है सबसे पहले विचारधारा की बात करते हैं या विचारधारा शब्द इन्होंने कॉइन किया है। तो विचारधारा होती क्या है? विचारधारा किसी एक राजनीतिक विद्वान, किसी एक जो है राजनीतिक दार्शनिक पॉलिटिकल फिलोसफर के ऐसे विचारों का समूह होता है या राजनीतिक विचारों विचारकों के ऐसे विचारों का समूह होता है जिसका अनुसरण समाज का एक बहुत बड़ा भाग करता है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, विचारधारा क्या है? विचारधारा जो है किसी राजनीतिक विचारक, राजनीतिक विचारक कौन हुए? उदाहरण के लिए महात्मा गांधी है, प्लेटो है, एरिस्टोटल है, मार्क्स है, कार्ल मार्क्स है। तो ऐसे राजनीतिक विचारकों के विचारों के समूह को जो उन्होंने विचार दिए समाज के संदर्भ में, राजनीतिक व्यवस्था के संदर्भ में, ऐसे विचारों के समूह को जिसका अनुसरण समाज का एक बड़ा भाग करता है, जैसे गांधीवाद। गांधीवाद को सत्य और अहिंसा को बहुत सारे लोग फॉलो करते हैं। समाजवाद, पूंजीवाद, पूंजीवाद को वर्तमान जो लोकतंत्रीय प्रणाली है, पूंजीवाद जो विचारधारा है वो इसका एक मुख्य आधार है। तो जिस विचारधारा का अनुसरण समाज का एक बड़ा वर्ग करता है उसको विचारधारा कहा जाता है। विचारधारा के उदाहरण क्या-क्या है, जैसे मार्क्सवाद। कार्ल मार्क्स के विचारों से जो विचारधारा का जन्म हुआ उसे मार्क्सवाद का नाम दिया गया। और जो उन्होंने समाज, राज्य के संदर्भ में, मजदूरों के संदर्भ में जो उन्होंने बातें कही और मजदूरों की जो है, मजदूरों को जो है उद्योगपतियों, ठेकेदारों के चंगुल से निकलने के लिए जो उन्होंने सिद्धांत दिए, तो वो सिद्धांत जो है मार्क्सवाद कहलाए हैं। तो इसमें जो वाद शब्द है ये जो वाद विवाद की बात करते हैं। मार्क्सवाद के अलावा दूसरी विचारधाराएँ हैं जैसे पूंजीवाद। पूंजीवाद जो है वर्तमान लोकतंत्रीय राज्य, जितने भी लोकतंत्रीय राज्य वर्तमान में है वो सभी के सभी कैपिटलिज्म, पूंजीवादी विचारधारा को फॉलो करते हैं। अब पूंजीवाद में होता क्या है, पूंजीवाद में जो है प्राइवेट और जो गवर्नमेंट है इसका जो है कॉम्बिनेशन उद्योगों में रहता है। इसके अलावा समाजवाद, समाजवाद में उत्पादन के साधनों पर संपूर्ण समाज का नियंत्रण होता है। इसके अलावा साम्यवाद या तानाशाही, दूसरी विभिन्न प्रकार की विचारधाराएँ हैं, चाहे फांसीवाद हो जैसे हिटली, इटली और मुसोलिनी में जो है हिटलर और जो है मुसोलिनी के नेतृत्व में इटली और जर्मनी में फांसीवाद और नाजीवाद जैसी विचारधाराओं ने जन्म लिया है। तो वर्तमान समय में आप देखते हैं विभिन्न विभिन्न राष्ट्र, विभिन्न विभिन्न जो विचारधाराएँ हैं उनका अनुसरण करते हैं, उनको फॉलो करते हैं। अगर आप लोकतंत्रीय राज्यों को देखेंगे, चाहे वो भारत हो चाहे वो इंग्लैंड हो, कोई भी लोकतंत्रीय राज्य है वो कैपिटलिज्म की विचारधारा को, पूंजीवादी विचारधारा को फॉलो करते हैं। इसके आधार पर ही इनका सिस्टम चलता है। जैसे आप देखेंगे नॉर्थ कोरिया, नॉर्थ कोरिया जो है अधिनायकवादी विचारधारा पर या तानाशाही विचारधारा पर आधारित है। तो विचारधारा किसी भी राज्य का आधार है, किसी भी राज्य की जो विदेश नीति है उस विदेश नीति को उस विचारधारा के अनुसार ही चलाया जाता है, क्योंकि विदेश नीति के द्वारा कोई भी राष्ट्र अपने राष्ट्रहितों को पूर्ण करने का प्रयास करते हैं। अब किसी राष्ट्र के राष्ट्रहित क्या होते हैं, उदाहरण के लिए भारत है। भारत अपनी विदेश नीति चाहे वो यूएसए के संदर्भ में बनाता हो, पाकिस्तान के संदर्भ में बनाता हो, तो उसकी विदेश नीति के कुछ एक इंटरेस्ट होते हैं, उद्देश्य होते हैं, जिन उद्देश्यों को लेकर वह अपनी विदेश नीति बनाता है ताकि वो विदेश नीति के द्वारा उन उद्देश्यों को प्राप्त कर सके। तो है क्या अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचारधारा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, क्योंकि हमारा टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचारधारा की भूमिका। जो वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय पॉलिटिक्स है, Intrnational Politics है, जिसमें राज्य जो है आपस आपस में राजनीतिक तौर पर जुड़े हैं, वो आपस में आर्थिक तौर पर जुड़े हैं, तो उन राज्यों के बीच जो संघर्ष है, उन राज्यों के बीच के संघर्ष को सुलझाने या उनको बढ़ाने में इस विचारधारा की क्या भूमिका रहती है। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में यह विचारधारा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
प्रत्येक राष्ट्र जो है विचारधारा के द्वारा अपनी विदेश नीति के उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयास करता है। अर्थात कोई भी राष्ट्र जो है विदेश नीति के द्वारा अपनी जो है विदेश नीति के द्वारा वो अपने राष्ट्र हितों को, अपने उद्देश्यों को पूर्ण करने का प्रयास करते हैं, उन जो है राष्ट्र हितों को प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। अब विदेश नीति क्या है? विदेश नीति जो है एक राष्ट्र जो है दूसरे राष्ट्र के प्रति उसके जो है व्यवहार को इस तरीके से परिवर्तित करने के लिए जो है कुछ एक नीतियाँ अपनाता है ताकि वह राष्ट्र जो है उस राष्ट्र के अनुसार जो है कार्य व्यवहार करे, उसको विदेश नीति कहा जाता है। अर्थात विदेशी संबंध हम क्यों स्थापित करते हैं? क्योंकि कोई भी राज्य वर्तमान समय में इतना आत्मसंपन्न नहीं हो सकता, वह प्रत्येक वस्तु जो है स्वयं जो है निर्मित करे, इसलिए जो है राज्यों को दूसरे राज्यों से संबंध बनाने पड़ते हैं ताकि वो जो है दुविधा के समय, इमरजेंसी के समय या जो है वस्तुओं के व्यापार जो है दूसरे राज्यों से करें। तो क्या है, अपनी विदेश नीति के उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयास करता है। अर्थात प्रत्येक राज्य जो है विदेश नीति के माध्यम से जो है विदेश नीति के माध्यम से और विचारधारा के द्वारा, अर्थात जिस प्रकार भारत जो है पूंजीवादी विचारधारा को अपनाता है, तो इस पूंजीवादी विचारधारा के द्वारा भारत जो है अपने राष्ट्रीय हितों की पूर्ति करने का प्रयास करता है। इसलिए कहा जाता है कि विचारधारा क्या है? विचारधारा जो है राष्ट्रीय हितों को पूर्ण करने के लिए, राष्ट्रीय हितों को पूर्ति के लिए, राष्ट्रीय हितों की पूर्ति के लिए जो है सोची समझी कार्य दिशाएँ हैं। अर्थात विचारधारा क्या है? विचारधारा एक साधन है, विचारधारा एक यंत्र है जिसके द्वारा कोई भी देश, चाहे वो भारत हो, पाकिस्तान हो, अमेरिका हो, श्रीलंका हो, नेपाल हो, चाहे वो रशिया हो, जापान हो, वे सभी देशों की अपनी एक विचारधारा है। उस विचारधारा के द्वारा वे अपने राष्ट्रीय हितों को, अर्थात दूसरे देश के संदर्भ में जो उनके उद्देश्य है, जो उनकी विदेश नीति के उद्देश्य है, तो उन राष्ट्रीय हितों को, कोई भी राष्ट्र जो है उसके नेशनल इंटरेस्ट होते हैं और एक राष्ट्र का नेशनल इंटरेस्ट जो है, एक राष्ट्र का राष्ट्रीय हित जो है दूसरे राष्ट्र से जो है टकराव में रहता है। जैसे भारत और पाकिस्तान के संदर्भ में मैं आपको बताता हूँ, इंडिया और पाकिस्तान का जो नेशनल इंटरेस्ट था वो जम्मू कश्मीर था और जम्मू कश्मीर के राष्ट्रहित को लेकर भारत और पाकिस्तान दोनों यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ और अन्य जो है प्लेटफॉर्म पर आपस में जो है बहुत इनमें संघर्ष चलता रहा। तो भारत ने अपनी विचारधारा के अनुसार जो है हमेशा सदा सदा ये क्लियर किया कि जम्मू कश्मीर जो है किसका हिस्सा है, भारत का हिस्सा है, और पाकिस्तान ये कहता रहा कि जम्मू कश्मीर उनका हिस्सा है। लेकिन जो है इस जो है विचारधारा के कारण दोनों में जो है विवाद चलता रहा, संघर्ष चलता रहा, दोनों में असामान्य सहमति जो है असहमति बनी, डिसएग्रीमेंट बना। एक कहता है कि मेरा हिस्सा है, दूसरा कहता है मेरा हिस्सा है, तो उनमें कोई सामान्य सहमति नहीं बन पाई। तो विचारधारा के द्वारा दोनों ही राष्ट्रों ने जो है अपने राष्ट्रहितों को पूर्ण करने का प्रयास किया। तो ये सोची समझी कार्य दिशाएँ हैं। क्या विचारधारा क्या है? सोची समझी कार्य दिशा है जिसके द्वारा प्रत्येक राष्ट्र अपने राष्ट्रहितों को पूर्ण करने का प्रयास करता है। अब क्या है, अब ये प्रत्येक राष्ट्र जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इंटरनेशनल लेवल पर वर्तमान समय में जितने भी देश हैं 206 से 210 देश के बीच में, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रत्येक राज्य, जितने भी राज्य हैं, चाहे वो इंडिया हो, यूएसए हो, पाकिस्तान हो, नामीबिया हो, जितने भी देश हैं, प्रत्येक राज्य जो है अपने हितों को प्राप्त करने का प्रयास करता है। जब उस राज्य की विचारधारा का दूसरे राज्य की विचारधारा के साथ संघर्ष उत्पन्न हो जाता है तो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में विचारधाराओं की भूमिका को जो है दो भागों में बांटा जाता है। तो विचारधारा के आधार पर भी जो है राज्यों के बीच संघर्ष उत्पन्न होता है। कैसे? क्योंकि आज के युग में, वर्तमान युग में प्रत्येक राष्ट्र जो है अपने कार्यों तथा नीतियों को उचित ठहराने के लिए जो है तथा इनका वर्णन और उपयोग करने के लिए विचारधारा का उपयोग करता है। क्या कह रहा हूँ मैं? वर्तमान समय में प्रत्येक राष्ट्र अपने कार्यों और नीतियों को सही ठहराने के लिए कि जो वो कार्य कर रहे हैं, जो वो नीतियाँ दूसरे देशों के प्रति अपना रहे हैं, वो नीतियाँ जो है बिल्कुल सही है। तो इन नीतियों को सही दर्शाने के लिए प्रत्येक राज्य जो है विचारधारा का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए सबसे अच्छा उदाहरण जो है किसका है? सबसे अच्छा उदाहरण शीत युद्ध का है। शीत युद्ध जो है विचारधारा पर आधारित युद्ध था। तो शीत युद्ध में विचारधारा की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण थी। अब शीत युद्ध था का? शीत युद्ध में कोई युद्ध नहीं हुआ था, वास्तविक में यह यह युद्ध जो है विचारधारा पर आधारित युद्ध था जो मनुष्य के दिमागों में लड़ा गया, अर्थात इसमें कोई युद्ध नहीं हुआ, लेकिन इस प्रकार की परिस्थितियाँ बनी कि युद्ध होते होते रह गया। अब शीत युद्ध क्या था? शीत युद्ध दो विरोधी विचारधाराओं, पूंजीवाद और साम्यवाद के बीच विरोध था। एक तरफ पूंजीवादी विचारधारा थी जिसका जो नेतृत्व है वो यूएसए कर रहा था, दूसरी तरफ जो है साम्यवाद था। साम्यवादी विचारधारा का जो नेतृत्व है, साम्यवादी विचारधारा का नेतृत्व जो है यूनाइटेड सोवियत सोशलिस्ट रशिया, भूतपूर्व सोवियत संघ कर रहा था। तो ये जो विचारधाराएँ हैं ये राष्ट्रहितों को पूर्ण करने के लिए सोची समझी कार्य दिशाएँ हैं। जिस प्रकार जो है शीत युद्ध जो है दो विचारधाराओं पर जो है दो विचारधाराओं का संघर्ष था, जिसमें एक विचारधारा का अंत में जो है उसका डिक्लाइन होता है, जिसको हम कहते हैं साम्यवादी विचारधारा का जो है डिक्लाइन होना। तो किसी राष्ट्र के हित वे उद्देश्य होते हैं। अब राष्ट्रहित क्या होते हैं? क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रत्येक राज्य जो है विदेश नीति के द्वारा, फॉरेन पॉलिसी के द्वारा अपने राष्ट्रहितों को पूर्ण करने का प्रयास करते हैं। तो राष्ट्रहित क्या होते हैं? राष्ट्रहित किसी भी राज्य के वे उद्देश्य होते हैं, वे जो है एम होते हैं, वे नियम होते हैं जिनका, जिनको वो पूर्ण करना चाहते हैं विदेश नीति के द्वारा। तो विचारधाराओं को मुख्यतः जो है दो भागों में विभाजित किया जाता है, अर्थात विचारधाराओं का उनकी भूमिका के आधार पर दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। एक है राज्य के व्यवहार के तत्वों के रूप में, अर्थात जो है एक तो जो विचारधारा राज्य के जो है व्यवहार को किस प्रकार परिवर्तित करती है उसके रूप में देखा जाता है। दूसरा विदेश नीति निर्माण, अर्थात विचारधारा जो है उस देश की विदेश नीति के निर्माण में किस प्रकार की भूमिका निभाते हैं तथा जो है किस प्रकार जो है उस विदेश नीति को क्रियान्वित करते हैं, अर्थात उस देश के संदर्भ में किस प्रकार वो जो है एक्शन लेते हैं। तो दो प्रकार से हम देखते हैं विचारधाराओं की भूमिका को। एक राज्य के व्यवहार के तत्वों के रूप में कि राज्य किस प्रकार व्यवहार करता है विचारधारा के जो है स्वरूप में आकर, और दूसरा विदेश नीति के निर्माण में। तो विचारधाराओं को जो है सामान्यतः जो है जो है बहुत सारे भागों में बांटा जाता है। पहली विचारधारा है सामान्य विचारधाराओं की भूमिका जो है हम लोग जानेंगे कि जो सामान्य विचारधाराएँ हैं वो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जो जनरल विचारधाराएँ हैं, जिसमें जैसे मैंने आपको बताया उदारवादी विचारधारा है, पूंजीवादी विचारधारा है, साम्यवाद है या मानववाद की विचारधारा है, विश्व शांति की विचारधारा है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में क्या भूमिका निभाती है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ये अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में अंतर्राष्ट्रीय राज्यों की भूमिका को ये किस प्रकार प्रभावित करती है, इस सब का जो है हम इसमें वर्णन पढ़ेंगे। तो सबसे पहली बात आप लोगों ने याद रखना, विचारधारा है क्या। विचारधारा जो है यह एक सोची समझी जो है कार्य दिशाएँ हैं जिसके द्वारा प्रत्येक राष्ट्र जो है अपनी राष्ट्र हितों की पूर्ति करना चाहता है। तो विचारधाराएँ क्या भूमिका निभाते हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहली जो विचारधारा है वो है उदारवादी विचारधारा, या उदारवादी विचारधारा जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में क्या भूमिका निभाती है, विवादों में विचारधारा क्या है और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में क्या भूमिका निभाती है। तो कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राज्यों के बीच संबंधों में उदारवादी विचारधारा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। वर्तमान समय में जितने भी देश है, बहुत सारे देश अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है उदारवादी विचारधारा को फॉलो कर रहे हैं। अब उदारवादी विचारधारा किसके द्वारा दी गई? जैसे जॉन लॉक है, जॉन लॉक के द्वारा जो है उदारवादी विचारधारा पर बहुत ज़्यादा बल दिया गया। उदारवाद की जनक जो है जॉन लॉक को माना जाता है। तो उदारवादी विचारधारा किसमें विश्वास करती है? व्यक्ति की स्वतंत्रता, ताकि व्यक्ति को स्वतंत्रता मिले, ताकि वह अपना पूर्ण विकास कर सके। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितने भी राज्य हैं उनके बीच के संबंधों में उदारवादी जो विचारधारा है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कैसे? उदारवादी विचारधारा पश्चिमी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक अर्थव्यवस्था का आधार रही है। तो वर्तमान समय में जो पश्चिमी देश है, जो विकसित देश है, उनकी जो राजनीतिक व्यवस्था है, उनकी जो सामाजिक अर्थव्यवस्था है, उनकी जो राजनीतिक अर्थव्यवस्था है, उनका आधार जो है पूंजीवादी विचारधारा रही है, उदारवादी विचारधारा रही है। और वर्तमान लोकतंत्रीय राज्य जो है पूंजीवादी विचारधारा पर आधारित है। वर्तमान समय में जितने भी लोकतंत्रीय राज्य हैं, जो जो डेमोक्रेसी को अपनाया है जिन देशों ने, तो वो उदारवादी विचारधारा को फॉलो करते हैं। तो यह विचारधारा जो है स्वतंत्र प्रतियोगिता, यह विचारधारा जो है ओपन कंपटीशन पर आधारित है। इसका अर्थ क्या हुआ? यह विचारधारा स्वतंत्र प्रतियोगिता पर आधारित है, अर्थात राज्य के अंदर जितने भी उद्योग धंधे हैं, जिस व्यक्ति के अंदर जितनी योग्यता है वो अपनी योग्यता के अनुसार जो है इकोनॉमी में पैसा इन्वेस्ट कर सकता है और उससे जो है फ़ायदा उठा सकता है। तो यह ओपन कंपटीशन और जो है स्वतंत्र व्यापार जो है वह चुनाव की स्वतंत्रता पर बल देती है। अर्थात उदारवाद क्या है? उदारवाद में जो आर्थिक अर्थव्यवस्था होती है उसको दो क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। बेसिकली जो है इसमें पूंजीवाद में जो है सरकारी और प्राइवेट का जो है मिश्रण रहता है। जिस प्रकार भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है और मिश्रित अर्थव्यवस्था में हमने जो है क्या किया है, जैसे हमने जो है एलपीजी के कॉन्सेप्ट को उदार जो है उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण को हमने 1985 के दशक से अपनाना प्रारंभ किया। एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, तो जिसके तहत जो है ओपन कंपटीशन को भारत में बढ़ावा दिया गया और जो सरकारी उद्योग धंधे हैं वो जो है अब सरकारी नियंत्रण से कुछ हद तक जो है प्राइवेट क्षेत्र में भी दे दिए गए थे। तो यह विचारधारा जो सर्वसत्तावादी विचारधारा है, फांसीवादी विचारधारा है, नाजीवादी विचारधारा है और साम्यवादी विचारधाराओं का विरोध करती है। तो विचारधाराओं में आपस में संघर्ष कैसे होता है? जैसे देखो मैं आपको बता रहा हूँ, जो पूंजीवादी विचारधारा है, जो उदारवादी विचारधारा है, उदारवादी विचारधारा किन विचारधाराओं का विरोध करती है? ये विरोध करती है सर्वसत्तावाद, ठीक है, फांसीवाद और जो है साम्यवादी विचारधाराओं का विरोध करते हैं। अब सर्वसत्तावादी विचारधारा क्या है? सर्वसत्तावादी विचारधारा में जो शासन की शक्तियां हैं वो या तो एक व्यक्ति में होती है या व्यक्तियों के समूहों में। तो वहाँ पर ना तो ओपन कंपटीशन होता है, लोगों को सर्वसत्तावादी जो है व्यवस्था में ना तो अधिकार मिलते हैं ना स्वतंत्रताएं मिलते हैं। जबकि उदारवादी जो जो विचारधारा है, इसमें लोगों को अधिकार भी मिलते हैं, स्वतंत्रताएँ भी मिलती है, प्रतियोगिता का अवसर मिलता है। तो ये दोनों विचारधाराएँ कौन सी, चाहे उदारवादी और सर्वसत्तावादी विचारधाराएँ जो है आपस में हमेशा से संघर्ष में रही है, क्योंकि दोनों के उद्देश्य जो है अलग अलग है। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो राज्य उदारवादी विचारधारा को अपना रहा होगा, जो राज्य जो है जिस प्रकार फांसीवाद है या जैसे सर्वसत्तावादी राज्य है, जैसे नॉर्थ कोरिया है जो कि जो है अथॉरिटेरियन जो विचारधारा है उनको अपना रहे, तो उनमें हमेशा आपस में संघर्ष रहता है, क्योंकि उदारवाद स्वतंत्रता की बात करते हैं, ये लोग स्वतंत्रता के विरुद्ध है। तो जब ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर एक दूसरे के साथ जो है संबंध बनाएँगे तो वो संबंध हमेशा से संघर्षों वाले रहेंगी। तो उदारवादी विचारधारा का संघर्ष जो है शीत युद्ध के समय जो है साम्यवादी विचारधारा से था। जैसे कि मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, शीत युद्ध जो है विचारधारा पर आधारित युद्ध था, जिसमें जो है समाजवादी जो है विचारधारा के विरुद्ध, साम्यवादी विचारधारा के विरुद्ध उदारवादी विचारधारा थी, अर्थात पूंजीवादी विचारधारा और जो है साम्यवादी विचारधारा का जो है साम्यवादी विचारधारा पर आधारित जो है शीत युद्ध था, जहाँ पर यूएसए जो है पूंजीवादी विचारधारा को फॉलो कर रहा था और जो यूएसएसआर गुट है वो जो है साम्यवादी विचारधारा का नेतृत्व कर रहा था। तो शीत युद्ध जो है विचारधारा पर आधारित जो है संघर्ष था। तो इस प्रकार वर्तमान समय में जो राज्य है उनके बीच जब वो अपने राष्ट्रहितों को पूर्ण कर रहे होते हैं तो उनमें संघर्ष होता है विचारधाराओं को लेकर। अब है मार्क्सवादी विचारधारा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कि कितनी भूमिका निभाती है, क्या भूमिका निभाती है, किस प्रकार भूमिका निभाती है। तो कहते हैं कि मार्क्सवादी या साम्यवादी विचारधारा उदारवादी विचारधारा से बिल्कुल अलग है, क्योंकि जहाँ पर उदारवादी विचारधारा जो है ओपन कंपटीशन की बात करती है, निजी प्रतियोगिता की बात करती है कि जिस व्यक्ति के पास जितनी कैपेबिलिटी है वो अर्थव्यवस्था से उतना धन एक्सट्रैक्ट कर सकता है अपनी एबिलिटी के अनुसार, वहीं जो समाजवादी विचारधारा है वो इसके बिल्कुल विपरीत है। जहाँ पर जो है मार्क्सवादी विचारधारा जो है राज्य को शोषण का यंत्र मानती है। मार्क्सवादियों के अनुसार जो राज्य है वो पूंजीपतियों के हाथों में, वो कहते हैं कि राज्य जो है पूंजीपतियों के हाथ में जो ठेकेदार हैं उनके हाथों में शोषण का यंत्र है, जिसके द्वारा वे राज्य के द्वारा वे जो है मजदूरों का शोषण करते हैं। तो जहाँ पर समाज समाजवाद जो है उत्पादन के साधनों पर समाज के नियंत्रण की बात करते हैं, वहीं पर उदारवादी जो है प्राइवेटाइजेशन की बात करते हैं। तो ये दोनों विचारधाराएँ एक दूसरे का विरोध करती हैं, क्योंकि मार्क्स जो कार्ल मार्क्स के आधार पर जो मार्क्सवादी विचारधारा है उसका मानना है कि एक दिन जो है दुनिया के मजदूर क्रांति करेंगे जिससे जो है पूंजीवाद का सर्वनाश हो जाएगा। तो इसके अनुसार पूंजीवादी राज्यों में बड़े-बड़े जो ठेकेदार है, मजदूर है, किसके अनुसार? जो मार्क्सवादी विचारधारा है वो वर्ग का शोषण करते हैं, वो मजदूर वर्ग का शोषण करते हैं। पूंजीवादी राज्यों में जो बड़े-बड़े ठेकेदार हैं वो मजदूरों का शोषण करते हैं और जो अतिरिक्त मूल्य का लाभ है वे लोग स्वयं उठाते हैं। सरप्लस वैल्यू का जो कॉन्सेप्ट है वो कार्ल मार्क्स देते हैं। वो कहते हैं कि एक फैक्ट्री में एक मजदूर जो वस्तु बनाता है, जब वो उस वस्तु को बनाता है तो उसकी एक्चुअल जो कीमत है वो उसको पे नहीं की जाती। उसके बाद जब जो ठेकेदार उस वस्तु को बाज़ार में बेचता है तो बाज़ार में जो उसको सरप्लस जो है उसका वैल्यू मिलती है, जो उसका मूल्य मिलता है, उसका हिस्सा जो है मजदूरों को नहीं मिलता है। तो यह जो विचारधारा है यह मजदूरों की क्रांति का समर्थन करती है। कौन सी विचारधारा? समाजवादी विचारधारा जो है मजदूरों की क्रांति की बात करती है और मजदूरों की क्रांति के परिणाम स्वरूप वो जो है मजदूरों की सत्ता प्राप्ति की बात करते हैं, जिससे पूंजीवाद का विनाश हो जाएगा और संपूर्ण जो है समाजवाद की स्थापना हो जाएगी। तीसरी जो विचारधारा है वो है साम्राज्यवाद की विचारधाराएँ। समाज्य साम्राज्यवाद की विचारधारा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में क्या भूमिका निभाती है? अर्थात साम्राज्यवादी जो विचारधाराएँ हैं वो वर्तमान शासन व्यवस्था और शक्ति व्यवस्था को बदलने का प्रयास करती है। अर्थात जो साम्राज्यवादी विचारधाराएँ हैं, वर्तमान समय में जो शासन व्यवस्था चल रही है, अर्थात अगर किसी देश में पूंजीवादी व्यवस्था है तो वो उन जो है अपनी नीतियों के द्वारा जो है उस शासन व्यवस्था को बदलने का प्रयास करती है। यह नीति नैतिकता तथा प्राकृतिक कानूनों को मानती है। यह जो है नीति नैतिकता और प्राकृतिक कानूनों को मानेगी। जैसे प्रकृति में क्या होता था कि इस तरह की नीति को किसी दूसरे देश की जो है प्राकृतिक तौर पर शोषित करने के लिए बनाई जाती है। जैसे देखो क्या होता है, साम्राज्यवाद क्या है? साम्राज्यवाद एक ऐसी शासन प्रणाली है या साम्राज्यवाद एक ऐसी व्यवस्था है जो है जिसमें एक शक्तिशाली देश, साम्राज्यवाद में क्या होता है, साम्राज्यवाद में साम्राज्यवाद में एक शक्तिशाली देश किसी कमज़ोर देश पर आक्रमण करके जो है उसको अपने नियंत्रण में कर देता है और फिर उस देश के जो प्राकृतिक संसाधन है, वहाँ पर जो खनिज पदार्थ है, चाहे वो जो है वन है, पेड़ है, इसके अलावा जो है वहाँ पर जो है लोहा है, अयस्क है, तांबा है, उन सब का शोषण वो अपने देश के विकास के लिए करते हैं। उदाहरण के लिए हम अंग्रेज़ों के अधीन रहे उन्नीस सौ सैंतालीस तक, तो अंग्रेज़ों ने हम लोगों को अपना जो है क्या बनाया, हम लोगों को अपना उपनिवेश बनाया, कॉलोनी बनाया और हमारे देश के प्राकृतिक संसाधनों का शोषण किया, हमारे यहाँ से जो है धन सोना जो है इंग्लैंड भेजा। तो इस विचारधारा के द्वारा क्या होता है, ये विचारधारा जो है किसी दूसरे देश को प्राकृतिक तौर पर शोषित करने का प्रयास करती है। जैसे भारत से कच्चा माल इंग्लैंड गया, इंग्लैंड से बनी हुई वस्तुएँ भारत आई, जिससे भारत और गरीब होता गया और इंग्लैंड जो है और अधिक जो है क्या होता गया, वो और अधिक जो है जो है रिच होता चला गया, अमीर होता चला गया। तो साम्राज्यवादी विचारधाराओं के द्वारा एक शक्तिशाली देश किसी कमज़ोर देश पर आक्रमण करके उसे अपना उपनिवेशवाद जो है के तौर पर उसका प्रयोग करने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर कहने का क्या अभिप्राय है, जो साम्राज्यवादी विचारधाराएँ हैं वो जो है वर्तमान समय में वो अभी भी जो है उसी प्रकार के उद्देश्य को लेकर जो है आई हैं कि जो है प्राकृतिक संसाधनों का शोषण किया जा सके। इसके अलावा अस्पष्ट विचारधाराएँ हैं जिनको कोई एक स्पष्ट नाम नहीं दिया गया है, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऐसी अस्पष्ट विचारधाराएँ भी है जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अपनी भूमिका निभाते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई राज्य जो है अस्पष्ट विचारधाराओं का उपयोग करते हैं, अर्थात जिन राज्यों की स्पष्ट विचारधाराएँ हैं, ना तो वो पूर्ण तौर पर पूंजीवादी है, ना वो समाजवादी है, ना वो अधिनायकवादी है, तो वो जो है नागरिकों के दिमाग पर जो है गहरा प्रभाव डालती है। अर्थात अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में लक्ष्यों एवं उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए ये विचारधाराएँ साधारण तौर पर साम्राज्यवादी जो है विरोधी विचारधाराएँ कहलाती है। तो जो अस्पष्ट जो धाराएँ हैं, विचारधाराएँ हैं, वो साम्राज्यवाद का विरोध करती है कि साम्राज्यवाद को ये गलत मानती है, क्योंकि साम्राज्यवाद जो है प्राकृतिक तौर पर देश का शोषण करते हैं, आर्थिक तौर पर देश का शोषण करते हैं। तो ये अस्पष्ट विचारधाराएँ साम्राज्यवादी विचारधाराओं का जो है इनके बीच जो है संघर्ष भी चलता रहता है, क्योंकि ये साम्राज्यवादी विचारधाराओं का विरोध करती हैं। ये सभी विचारधाराएँ अपने अपने विरोधी के कार्यों को साम्राज्यवादी कार्य कहकर उनको नकारती है। इसके अंतर्गत जो है राष्ट्रीय आत्मनिर्णय की विचारधारा या संयुक्त की संयुक्त राष्ट्र की विचारधारा, ठीक है, इस विचारधारा के अंतर्गत अस्पष्ट विचारधारा के अंतर्गत क्या आती है, राष्ट्रीय आत्मनिर्णय, कि हम अपना जो नीति निर्माण है, हम अपने देश का निर्माण स्वयं कर सकते हैं। अस्पष्ट जो है विचारधाराओं के अंतर्गत ये आता है। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र की जो विचारधारा है, शांति की विचारधारा जो है अस्पष्ट विचारधाराओं में आती है। तो ये अस्पष्ट विचारधाराएँ साम्राज्यवादी विचारधाराओं की विरोधी, अर्थात जो देश इस प्रकार की नीति अपनाता है, जो दूसरे देश के प्राकृतिक संसाधनों को अपने अधीन करने की कोशिश करता है या साम्राज्यवादी नीतियाँ या दूसरे देशों को इनडायरेक्ट तौर पर अपने अधीन करने की कोशिश करता है, तो ये जो विचारधाराएँ हैं, चाहे वो राष्ट्रीय आत्मनिर्णय की विचारधारा है, चाहे वो संयुक्त राष्ट्र संघ की विचारधारा है, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ जो है विश्व शांति की बात करता है और सभी देशों के जो है साथ साथ रहने की बात करता है। तो ये इस विचारधारा की क्या करते हैं, आलोचना करते हैं। तो चलिए देखते हैं राष्ट्रीय आत्मनिर्णय की विचारधारा क्या है। यह स्पष्ट विचारधारा का जो पहला प्रकार है कि राष्ट्रीय जो आत्मनिर्णय है, राष्ट्र स्तर पर जो है स्वयं की प्रत्येक प्रकार के डिसीजन लेना, तो यह जो विचारधारा है यह क्या भूमिका निभाती है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। तो कहते हैं कि इस विचारधारा को जो है वुडरो विल्सन ने केंद्रीय तथा पूर्व यूरोपीय राष्ट्रीयताओं को विदेशी शासन से स्वतंत्र करवाने के लिए जो है कार्य को जो है न्याय संगत कार्य को न्याय संगत ठहराने के लिए प्रयोग किया। इस विचारधारा का मूल यह है कि प्रत्येक राष्ट्र को अपनी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक निर्णय लेने का अधिकार है। तो राष्ट्रीय आत्मनिर्णय की जो विचारधारा है उसका क्या मानना है कि प्रत्येक राष्ट्र को अपने सामाजिक, अपने आर्थिक और अपने राजनीतिक क्षेत्र में जो है निर्णय लेने की स्वतंत्रता है। अर्थात प्रत्येक राष्ट्र सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्र में स्वतंत्र है कि वे किस प्रकार अपने देश का विकास करना चाहते हैं, वे किस प्रकार जो है अपने देश को आगे बढ़ता देखना चाहते हैं। तो सबसे पहले जो है वुडरो विल्सन ने इस विचारधारा को केंद्रीय माना था। किसके लिए? यूरोपीय देशों के लिए कि यूरोपीय देश जो है अपना विकास किस प्रकार जो है कर सकते हैं। तो राष्ट्रीय आत्मनिर्णय की विचारधारा है, यह अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और इसने तब जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जो नव स्वतंत्र राष्ट्र थे, उन्होंने राष्ट्रीय आत्मनिर्णय की विचारधारा को अपनाया कि हम जो है राष्ट्रीय अपने जो है आत्मनिर्णय के द्वारा, अपने निर्णयों के द्वारा अपना विकास करना चाहेंगे। संयुक्त राष्ट्र की विचारधारा, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब की गई थी? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई 24 अक्टूबर 1945 को। और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना क्यों की गई? ताकि विश्व में शांति स्थापित की जा सके और विश्व के जितने भी देश हैं उनके बीच जितने भी संघर्ष होते हैं, उनके बीच जो है कि जिन विषयों को लेकर जो है असहमति होती है, डिसएग्रीमेंट होता है, उन संघर्षों को सुलझाकर जो है उन संघर्षों को सुलझाकर उनके बीच जो है शांति कायम की जा सके। ताकि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई क्यों? क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना से पूर्व जो है विश्व दो विश्व युद्ध दे, देख चुका था। पहला विश्व युद्ध 1914 से 1918 तक, दूसरा विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक। तो इसमें जो है विश्व के सभी राज्यों को भयंकर जान माल का नुकसान हुआ था, इसलिए संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। और संयुक्त राष्ट्र संघ की विचारधारा क्या है? जियो और जीने दो। ठीक है, जियो और जीने दो। जियो और जीने दो का अर्थ क्या है? जियो और जीने दो का अर्थ है कि विश्व के सभी राष्ट्र जो है शांतिपूर्ण तरीके से जिए। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र में संयुक्त राष्ट्र की विचारधारा का वर्णन किया गया था। तो संयुक्त राष्ट्र की विचारधारा क्या है कि संयुक्त राष्ट्र संघ जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राज्यों के मध्य जो है विवादों को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास करेगा। अर्थात अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इंटरनेशनल लेवल पर राज्यों के बीच चाहे वो सीमा विवाद हो, राज्यों के बीच उदाहरण के लिए भारत और पाकिस्तान के बीच जो है सीमा विवाद है, भारत और चीन के बीच सीमा विवाद है, यदि ये अपने जो है बाउंड्री डिस्प्यूट को लेकर यूएन में जाते हैं, यूनाइटेड नेशन की इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाते हैं तो वहाँ पर जो है इनके झगड़ों को सुलझाने का प्रयास किया जाएगा ताकि इनके जो संघर्ष है वो जो है युद्ध तक ना पहुँचे। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है राष्ट्रीय राज्यों के बीच के जो झगड़े हैं उन झगड़ों को सुलझाने का प्रयास किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संघर्षों को सुलझाने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ जो है शांतिवादी विचारधारा का समर्थन करता है। अर्थात संयुक्त राष्ट्र संघ की विचारधारा कैसी है? शांतिवादी विचारधारा है कि विश्व के सभी देश आपस में शांतिपूर्ण तरीके से रहे, उनमें युद्ध ना हो। तो संयुक्त राष्ट्र संघ की विचारधारा जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शांति स्थापित करने में अपनी भूमिका निभाती है। अब है मानव अधिकारों की विचारधारा, जो सबसे अंतिम विचारधारा है जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भूमिका निभाती है। तो मानव अधिकारों की विचारधारा है क्या? मानव अधिकार क्या है? मानव अधिकार वे अधिकार होते हैं जो मनुष्य को, मानव अधिकार क्या है? मानव अधिकार वे अधिकार है जो मनुष्य को जो है मानव होने के नाते जो है प्रकृति से जो है, जो या जो है ईश्वर से स्वतंत्र तौर पर मिलते हैं। जो अधिकार जो है मनुष्य को मानव होने के नाते प्राप्त होते हैं, जैसे जीवन जीने का अधिकार। जीवन जीने का अधिकार किसी देश ने नहीं दिया, किसी संविधान ने दी, नहीं दिया, बल्कि यह ईश्वर द्वारा दिया गया अधिकार है। तो मानव अधिकारों की श्रेणी में वे अधिकार आते हैं जो मानव जीवन के विकास के लिए आवश्यक है। तो मानव अधिकारों की विचारधारा के अंतर्गत क्या है? मानव अधिकारों की विचारधारा भी स्पष्ट प्रकार की विचारधारा का एक उदाहरण है। जैसे मैंने कहा था, बहुत से राज्य मानव अधिकारों की विचारधारा का उपयोग करके अपने विरोधियों को तथा दूसरे देशों की नीतियों तथा कार्यों की आलोचना कर रहे हैं। वर्तमान समय में क्या है, भारत जो है पाकिस्तान की आलोचना, अर्थात भारत जो है पाकिस्तान की आलोचना इस आधार पर करता है कि पाकिस्तान में जो है ह्यूमन राइट्स लोगों को नहीं मिल रहे हैं, वहाँ पर लोगों को उनके मानव अधिकार नहीं मिल रहे हैं। तो इस प्रकार जो है अपने विरोधियों की आलोचना की जाती है। जैसे यूएसए भारत के कॉन्टेक्स्ट में कहता है कि भारत में लोगों को मानव अधिकार नहीं मिलते हैं, जैसे भारत जो है श्रीलंका को कहता है और पाकिस्तान जो है भारत को कहता है, भारत चीन को कहता है कि वहाँ पर लोगों को स्वतंत्रताएँ नहीं है। तो इस प्रकार ये देश जो है मानव अधिकारों की जो विचारधारा है उसके द्वारा जो है अपने विरोधियों को, जो इनके विरोधी है, जैसे भारत का जो विरोधी है जो है सीमा विवाद के संदर्भ में पाकिस्तान है, तथा जो दूसरे देश है उन देश की नीतियों तथा कार्यों की वो जो है आलोचना करने की कोशिश करते हैं कि जिस देश में जो है मानव अधिकार नहीं मिल रहे, इट मीन्स वहाँ पर मानव अधिकार आयोग की स्थापना नहीं की गई है, उस देश में यह नीति नहीं बनाई गई है, यह कानून नहीं बनाया गया है कि मानव अधिकारों की सुरक्षा की जा सके। ठीक है, नीतियों तथा कार्यों की आलोचना कर रहे हैं। विकसित देश जो है मानव अधिकारों की विचारधारा का प्रयोग करके जो है विकासशील देशों पर जो है दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं और विकासशील देशों को जो है वो उनको जो है नीचा दिखाना चाहते हैं। तो विकसित देशों का मानना है, जितने भी विकसित देश है, चाहे वो यूएसए हो, जितने भी विकसित देश है, उनका मानना है कि जो विकासशील देश है, तीसरे विश्व के देश है, जिसमें एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के देश है, इनका मानना है कि इन देशों में जो है नागरिकों को अधिकार नहीं मिलते हैं, स्वतंत्रताएँ नहीं मिलते हैं, नागरिकों को उनके मानव अधिकार नहीं मिलते हैं। तो इस आधार पर वे जो है अपने विरोधियों को जो है प्रभावित करने की कोशिश करते हैं। तो इस आधार पर इन राज्यों के बीच जो है संघर्ष भी उत्पन्न होते हैं। तो ये थी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचारों की भूमिका और विचारधारा की भूमिका। Thank you.